हाय गाइस, हेलो बच्चे पार्टी, कैसे हो आप सब लोग? I hope सभी बच्चे काफ़ी अच्छे होंगे। My dear students, मैं Vinod Kumar Behl आप सभी बच्चों का अपने इस चैनल में एक बार फिर से welcome करता हूँ। Welcome और welcome back to this channel. तो यार फाइनली अभी आप लोगों का मैथ्स का जो बोर्ड एग्जाम है वो ओवर हो गया, मतलब मैथ्स का एग्जाम हमारा ओवर हो गया। अब दो तरीके के बच्चे हैं मेरे पास यहाँ पर। एक वो बच्चे जो आ, बस अब इसके बाद सिर्फ और सिर्फ CUET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, एक वो बच्चे जो जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, और सिक्सटीन्थ को जब आपका बायो का पेपर हो जाएगा तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो नीट के लिए भी प्रिपेयर कर रहे होंगे। मेरे पास वीडियोस लाइंड अप है, कौन कौन सी वीडियोस है मैं आपको वो बता देता हूँ। बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चंस थे कि सर क्या जेई और नीट वाले बच्चों को भी CUET देना चाहिए, तो वो वीडियो आएगी, बट उससे पहले ये समझ लेते हैं कि यार ये जो CUET है ये क्या है और 60 डेज की Best Strategy क्या है, मैं आपको यहां पर क्या करवाने वाला हूं और हम इसको किस तरीके से कवर करने वाले हैं। गाइस सबसे पहले पहले अगर मैं आपको बताऊं तो CUET को पहले CU set बोला जाता था, राइट? CUET को पहले CU set बोला जाता था, ठीक है ना। इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना देंगे what is CUET, ठीक है ना। बट अभी नॉर्मल ये है कि हाँ भाई कॉमन यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट, पैंतालीस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, ठीक है ना, जो एक कॉमन टेस्ट लेती है आपका। जैसे अगर आप बोलोगे तो डीयू हो गया, बीएचयू हो गया, जो भी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज का आपने नाम सुना है। पहले क्या होता था, पहले सिर्फ और सिर्फ आपका बोर्ड एग्जाम्स का जो रिजल्ट आता था, जो बोर्ड्स का रिजल्ट आता था उसकी परसेंटेज के बिहाफ पे डीयू आपको एडमिशन देता था। बट आज आपसे वो एक एंट्रेंस टेस्ट ले रहा है जिसको बोलते हैं CUET। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो यार अब हम जरा एक बार जान तो ले कि भाई इसके लिए हमें क्या करना है और किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है। अगर आप देखोगे जैसे मैंने आपको पहले बताया था, तो यार आपके यहाँ पर पहले तो आप इंग्लिश लैंग्वेज, मतलब जो भी आपका लैंग्वेज है, लैंग्वेज कंपल्शन है, तीन सेक्शन में पेपर डिवाइड है। एक आपका लैंग्वेज, जैसे सपोज करो हमने चाहे इंग्लिश उठा ली चाहे हमने हिंदी उठा ली, सपोज करो मतलब और भी थर्टीन लैंग्वेज सेक्शन, मतलब वन बी में है, वन ए में है, और फिर उसके वन बी में आपका बीस लैंग्वेजेस है। मान लेते हैं हमने इंग्लिश और हिंदी में से कोई एक लैंग्वेज उठा ली फॉर एन एग्जाम्पल, ठीक है। अब इसके बाद आता आपका आता है डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट। अब इसके बाद आपका आता है डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट। अब यार यहां पर ना बाहुबली बनने की कोशिश नहीं करनी है, आप मिनिमम तीन सब्जेक्ट मैक्सिमम दस सब्जेक्ट ले सकते हो, बट मैं यही कहूंगा यार उतने लो जितना आपने पढ़ रखे है। ऐसा नहीं कि भाई हाँ हमने नौ सब्जेक्ट उठा लिए वो प्रॉब्लमेटिक होगा। मान लेते हैं आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैं तो साइंस वालों की बात करूंगा अभी, तो बायो या मैथ्स आपने उठा लिया, ठीक है ना, चार सब्जेक्ट हो गए यहाँ पर। अब क्या होता है ना, एक होता है आपका जनरल वाला जो सब्जेक्ट है, जैसे आपका एप्टीट्यूड जो है जिसमें आपका क्वांट आता है सब कुछ। अब बहुत सारी यूनिवर्सिटीज ये मांगती है बट बहुत नहीं मांगती। मैं आपको ये बोलता हूँ कि यार ये आपको लेना चाहिए, यहाँ से आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं, ठीक है ना, तो ये आपको करना ही करना चाहिए। तो ये पांच सब्जेक्ट मान लो आपने उठा लिए और ये पांच सब्जेक्ट अभी आपको करने हैं। अब फिजिक्स की अगर हम बात करें, फिजिक्स की अगर हम बात करें भाई, तो यार आपका 200 मार्क्स का पेपर होगा, आपका 200 मार्क्स का पेपर होगा। असल में 50 क्वेश्चंस होंगे जिसमें से आपको 40 अटेम्प्ट करने होते हैं। एक क्वेश्चन आपका 5 मार्क होता है, तो ये 200 हो गया। लेकिन यार अब कुछ बच्चे पता है क्या बोलते हैं, अरे सर आसान तो है, तुक्का मार लेंगे, क्या हो गया, तुक्का मार लेते हैं भाई। लेकिन यार यहाँ पर ना नेगेटिव मार्किंग भी है। यहाँ पर ऐसे नहीं है कि भाई तुमने तुक्का मार लिया और तुम्हारे मार्क्स सही हो गए। फॉर एन एग्जाम्पल तुमने यार चार क्वेश्चंस करे सही, तो तुम्हें चार क्वेश्चंस के बीस नंबर मिल गए। और वहीं पर अगर तुमने चार क्वेश्चंस में, वहीं पर अगर तुमने चार क्वेश्चंस में तुक्के मार लिए तो यहाँ पर आपके माइनस फोर हो जाएंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन के लिए आपका माइनस वन होगा। तो आपको टोटल मिले सिक्सटीन मार्क्स, आपको टोटल मिले सिक्सटीन मार्क्स। माने आपने चार सही करे थे लेकिन आपने चार गलत भी कर दिए, ठीक है ना। तो ये मार्क्स कितने के हो गए, ये एक हिसाब से तीन क्वेश्चंस के मार्क्स हो गए, एक हिसाब से तीन क्वेश्चंस के। मतलब ये छोटे, बहुत छोटे लेवल की बात है ये। आपको लग रहा होगा अरे चार नंबर क्या होता है, लेकिन ये बहुत बड़े नंबर आपके काट लेगा अगर आप तुक्का मारोगे तो। तो तुक्का नहीं मार सकते। अब प्रॉब्लम ये है कि सर प्रिपेयर करें कैसे, आपने बोल तो दिया 60 डेज Best Strategy, ठीक है ना, प्रिपेयर करें कैसे। देखो यार कोई भी चीज के लिए अगर हमें प्रिपरेशन करनी है ना तो वो कंसिस्टेंसी मांगता है। सबसे पहले पहले दो तीन रियलिटी देता हूं, लेकिन उससे भी पहले यार एक telegram channel है हमारा फिजिक्स ऑन योर टिप्स। इस चैनल पे यार मैं ना खिलवाड़ नहीं करूंगा आप लोगों के साथ। फिजिक्स ऑन योर टिप्स, ये telegram channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, आप इसको ज्वाइन कर लें। देखिए भाई बहुत सारे लोग ना स्ट्रैटेजीज देते हैं, मेरी ये भी जो स्ट्रैटेजी है ना स्ट्रैटेजी नहीं है। पहले तो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी, अब मैं आपको टाइम टेबल सॉर्ट ऑफ दे रहा हूं कि हाँ भाई हमें यहाँ पे क्या क्या करना चाहिए, ठीक है ना। सो दिस इज नॉट समथिंग वो भैया दीदी वाली स्ट्रैटेजी, तो प्लीज। और एक और बात बताऊंगा यार, अभी तक हम लोगों ने हमेशा क्या गलती करी है कि जैसे मेरे चैनल पे बहुत सारा बच्चा आया बोर्ड एग्जाम से एक हफ्ता पहले, पांच दिन पहले, दस दिन पहले, दे बी लाइक विनोद सर अट्ठाईस तारीख को ही आपके चैनल पे आए, एक मार्च को आपके चैनल पे आए, काश आप पहले मिल चुके। ये गलती अभी नहीं करते ना, शुरुआत से प्रैक्टिस करते। भाई मेरा जो पहला लेक्चर आएगा, मेरा जो पहला लेक्चर आएगा वो एटीन्थ मार्च को आएगा। आप लोगों का पेपर ट्वेंटी फर्स्ट मई से स्टार्ट होगा, ट्वेंटी फर्स्ट मई से स्टार्ट होगा, यानी हमारे पास दो महीने से ज्यादा टाइम है। अगर हम करना चाहें तो बहुत बेस्ट तरीके से कर सकते हैं। सर यहाँ पर क्या सिलेबस आता है हमारा, यहाँ पर प्योर ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस आएगा। बट बट खुश होने वाली बात नहीं है ये, सर अभी तो ट्वेल्थ करा था, हो जाएगा ये, खुश होने वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि यार फिजिक्स में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं और वो भी अच्छी अच्छी चीजें जो आपकी सीबीएसई में तो नहीं थी बट CUET में आपको देना पड़ेगा। जैसे अगर मैं आपसे करूं तो सेकंड चैप्टर में एक वेंडीग्राफ जनरेटर नाम का टॉपिक आता है, थर्ड में आपका पोटेंशियोमीटर, पोटेंशियोमीटर के एप्लीकेशंस, व्हीटस्टोन ब्रिज का एप्लीकेशन यानी मीटर ब्रिज, ठीक है ना, carbon resistors, colour coding of carbon resistors. वहीं पर फोर्थ चैप्टर में आपका साइक्लोट्रॉन ऐड हो जाता है, ठीक है ना। फिफ्थ चैप्टर में आपकी जितने भी एलिमेंट्स, अर्थ मैग्नेटिज्म नहीं था वो आपको करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है ना। सिक्स चैप्टर में एडी करंट्स था वो आपको करना पड़ेगा। आपका ई एम वेव्स कंप्लीट हो गया, सेमीकंडक्टर्स का लॉजिक गेट्स, ट्रांजिस्टर, एनपीएन, ये सब चीज, मतलब बहुत सारा सिलेबस आपका खुल भी जाएगा। तो आप नया सिलेबस भी आपको करना है। देखो पुराना रिवाइज करना है, ये तो बहुत अच्छी बात थी, अगर सिर्फ पुराना आता तो जल्दी हो जाता, बट नया भी रिवाइज करना है। और सबसे बड़ी बात यह है, यहाँ पर डेरिवेशंस नहीं करने आपको।
यहाँ पर डेरिवेशंस नहीं करने आपको, यहाँ पर आपको फॉर्मूलाज करने हैं, कॉन्सेप्ट समझना है, कॉन्सेप्ट समझना है और उसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है और उसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है। तो my dear students, ये सारी चीजें मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूँ और मैं लाइव कराऊंगा। एटीन्थ मार्च को जब मेरी आपके साथ पहली क्लास होगी तो इसकी टाइमिंग सब चीज आपको telegram channel पे मिल जाएगी और हम एक live electric charges and field का एक तीन से चार घंटे का सेशन ले रहे होंगे जिसमें हम प्रॉपर, जिसमें हम प्रॉपर आपका, अ, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन सब चीज कर रहे होंगे। और ये जो लेक्चर होगा ये हो सकता है एटीन्थ को, हो सकता है सेवनटीन्थ को, और सेवनटीन्थ को भी हो सकता है, ठीक है ना। और आपको बता दूं यार, ये जब वीडियो आएगा ना कि नीट और जेई क्या मतलब CUET, अ, देना चाहिए नीट और जेई वाले स्टूडेंट्स को, ये लेक्चर किस किस के लिए रहने वाला है मैं ये भी बता दूंगा आपको। My dear students, अब यार आप ये समझ लो कि ये जो लास्ट के साठ दिन है अब हमें वेस्ट नहीं करने चाहिए। इस चैनल पे डेली बेसिस पे कंसिस्टेंट होकर लेक्चर्स आएंगे आपके पास। मैं भी कहीं और नहीं जा रहा, मैंने घर वालों को बोल दिया कि भाई अब मैं पहले सात मई तक नीट वाले बच्चों के साथ बिजी हूं, उसके बाद फिर मैं आपका इक्कीस मई से लेकर आगे जब भी आपका एग्जाम होगा तब तक मैं आपका CUET वाले बच्चों के साथ बिजी हूं, और तब तक मैं एग्जिस्टिंग ट्वेल्थ वाले बच्चों को थोड़ा सा होल्ड पे डाल रहा हूं, क्योंकि यार आप लोगों की प्रिपरेशन करानी बहुत जरूरी है। यार बहुत सारे क्वेश्चन हम कर लेने वाले हैं यहाँ पर, बस एक ही चीज है यार, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में मुझे सिर्फ इतना बताना है, Vinod sir we are with you. मैंने अभी बोला कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे निकल लिए होंगे, तो जो अब तक यार जो रुक नहीं सकता मेरे साथ सात आठ मिनट के लिए, तो वो मेरे साथ क्या ही पढ़ेगा, और उसको मेरे को पढ़ाना भी नहीं है। बड़ी सिंपल सी बात है, क्योंकि यार अपने को चाहिए कि यार जो आपने अभी ट्वेल्थ बोर्ड्स में किया, हजारों बच्चा हमारे साथ लाइव बैठ के पढ़ रहा था और पेपर में वही क्वेश्चन आए, नहीं तो आप स्क्रॉल करके देख लेना। तो CUET का भाई पुराने साल का क्या पैटर्न है, हम किस तरीके से पढ़ रहे हैं, पहले क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए, अब क्या पूछ सकता है, ये सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं। My dear students, best से बेस्ट क्वेश्चन करेंगे, पूरा पैटर्न समझेंगे भाई कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए थे, कौन सा क्या जरूरी है, कहां पे थियरी जरूरी है, मतलब अलग-अलग वीडियोस आपके पास मैं ड्रॉप करता रहूंगा। इस क्वेश्चन से आपके पांच नंबर पक्के हो गए, मतलब बहुत सारी चीज। यदि आपका सपोर्ट है, यदि आप कहते हैं कि हाँ sir we are ready for CUET, हाँ सर हम करने के लिए पूरे तरीके से तैयार है, हाँ सर मजे आ जाएंगे, हम कर लेंगे, my dear students, फिर ये आपके लिए telegram channel physics on tips आप जरूर ज्वाइन करेंगे। और हाँ कमेंट बॉक्स में जरूर बता रहे होंगे मुझे आप लोग, sir we are ready to crack CUET with you, हम आपके साथ CUET क्रैक करने के लिए रेडी है। मैं अपनी तरफ से पूरी जान इसमें डाल दूंगा, बस अब आपकी जिम्मेदारी है कि आपको किस तरीके से काम करना। अब यार थोड़ा सा रेडी हो जाते हैं, जिनका मैथ्स का पेपर हो गया वो भी टाइम वेस्ट मत करो, मेरे पुराने लेक्चर से आप देख लो। और हाँ साथ ही साथ में यार कुछ ये बहुत प्यारे नोट्स मैंने आपके लिए बना रखे, ये डिटेल नोट्स है, ठीक है ना, ये डिटेल्ड नोट्स है, इसमें एक सिंगल वर्ड भी मिसिंग नहीं है, मतलब ये आपका एग्जिस्टिंग ट्वेल्थ के हिसाब से नहीं है जो अभी आपका था, डिलीटेड वाला पोर्शन नहीं है इसमें। अगर आप जैसे नॉर्मल देखोगे तो इसमें जैसे अभी इलेक्ट्रिक चार्ज की अगर हम बात करेंगे तो जैसे उसमें आपका, अ, गॉस थ्योरम में एक वो था ना आपका चार्ज्ड, यूनिफॉर्मली चार्ज्ड।
बॉडी वाला, ठीक है ना, वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है ना, शीट भी मिल जाएगा आपको, सब चीज़ आपको यहाँ पर इसमें मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका डिलीटेड वाला नहीं है, ये आपका एग्जिस्टिंग जो मतलब पुराने वाले ट्वेल्थ में हम बच्चों को पढ़ाया जाते थे वैसे नोट्स है, बट बहुत प्यारे नोट्स बने हुए। चलिए फिर यार आज की इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त कर रहे होंगे। आई होप आपको अच्छा लगा, लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा मुझे यहाँ पर CUET के लिए चाहिए ताकि हम बढ़िया तरीके से जितना लाइव बच्चा उतना ज़्यादा जोश, तो यार कमेंट करके भी जरूर बताना। चलिए ऑल द बेस्ट बच्चों, बाय गाइस, बाय।